तो दोस्तों, ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज़्यादा खुशी महसूस होगी कि आज भारत की चर्चा पूरी दुनिया कर रही है। दरअसल हाल ही में एक भारतीय स्टार्टअप ने बेहद ही ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी को बनाकर तैयार कर लिया है। इस भारतीय स्टार्टअप ने दरअसल बेहद ही ज़्यादा इनोवेटिव डिवाइस बनाया है, जो कि वातावरण से कार्बन को पूरी तरीके से खत्म कर देता है। यानी कि इस डिवाइस का इस्तेमाल करके हम पोल्यूशन को पूरी तरीके से खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज़्यादा हैरानी महसूस होगी कि आज मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्रीज़ के लिस्ट में भारत पाँचवें स्थान पर आता है। इसी से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज भारत में कितना ज़्यादा पॉल्यूशन है और हमें इस तरह के इनोवेटिव डिवाइस की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तो चलिए अब जानते हैं आखिर ये डिवाइस कैसे काम करता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये डिवाइस कार्बन को पूरी तरीके से वातावरण से सोख लेता है, फिर ये उसके बाद कार्बन को पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है और फिर बाद में हम उस पाउडर का इस्तेमाल काफ़ी अच्छी चीज़ें बनाने में कर सकते हैं। इस पाउडर का हम इस्तेमाल बाद में पेंट, इंक और ऐसी सारी चीज़ें बनाने में कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि डीजल और पेट्रोल से चलने वाली गाड़ियाँ कितना ज़्यादा पोल्यूशन फैलाती है और इसी रीज़न के वजह से आज इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होती जा रही है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स होती है वो भी पूरी तरीके से एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं होती है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को हमें चार्ज करने की ज़रूरत पड़ती है और उसका जो चार्जिंग स्टेशन होता है वहाँ पर जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है उसको हम रिन्यूएबल एनर्जी से नहीं लेते, बल्कि उसका ज़्यादातर हिस्सा हम थर्मल पावर प्लांट से लेते और फिर इनडायरेक्टली जो थर्मल पावर प्लांट से एनर्जी आती है उसका इस्तेमाल हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की चार्जिंग में करते हैं, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन फैलता है। तो दोस्तों, भारत में आज भी जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है इतने बड़े पैमाने पे, वो थर्मल पावर प्लांट से आती है। और मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूँ कि थर्मल पावर प्लांट में काफ़ी ज़्यादा कोयले का इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए। और ये काफ़ी बड़ा रीज़न है कि आज भारत में धीरे धीरे कर कर इतना ज़्यादा पोल्यूशन बढ़ चुका है। लेकिन ये भारतीय स्टार्टअप ने तो कमाल कर दिखाया है इस डिवाइस को बनाकर। तो दोस्तों, ये स्टार्टअप का नाम है पाईग्रीन इनोवेशन लिमिटेड। तो दोस्तों, इन्होंने जो ये इनोवेटिव सोल्यूशन निकाला है जहां पर ये कार्बन को पाउडर में कन्वर्ट कर देते, तो हम इस डिवाइस का इस्तेमाल करके भारत में काफी ज्यादा पोल्यूशन कम कर सकते हैं। लेकिन जो सबसे खास बात है इस डिवाइस की वो ये है कि हम ना सिर्फ पोल्यूशन को कम करेंगे, बल्कि इस डिवाइस का इस्तेमाल करके हम रॉ मटेरियल वाली चीजों को भी बना सकते हैं। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये पोल्यूशन यानी कि कार्बन को पाउडर में कन्वर्ट कर देता है और फिर उस पाउडर का इस्तेमाल हम काफ़ी सारी यूजफुल चीज़ें बनाने में करेंगे, जैसे कि पेंट, इंक। तो दोस्तों, इस डिवाइस को दो दोस्तों ने मिलकर बनाया जो कि भारतीय है और ये डिवाइस पूरी तरीके से मेड इन इंडिया है। दरअसल इस डिवाइस का इस्तेमाल हम पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन वाली जगहों पर कर सकते हैं जहां पर पोल्यूशन ज़्यादा होता है, जैसे कि रेलवे स्टेशन, मेट्रो स्टेशन या फिर बस स्टॉप, क्योंकि इन एरियाज में पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा होता है। और अगर हम इस डिवाइस को उन एरियाज में लगा देंगे तो ये उस एरिया से धूल, मिट्टी, धुआं और कार्बन को सोख लेगा अपने अंदर और फिर उसे एक पाउडर में कन्वर्ट कर देगा। साथ ही साथ ये पोल्यूशन को भी पूरी तरीके से खत्म कर देगा उस एरिया में। तो दोस्तों, मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूं कि अभी फिलहाल इस डिवाइस का एक पायलट प्रोजेक्ट बेंगलुरु सिटी में डिप्लॉय कर दिया गया है और फ्यूचर में इसकी लार्ज स्केल में मैन्युफैक्चरिंग करने वाले लोग। इस डिवाइस को हाल ही में मार्केट में भी लॉन्च कर दिया गया है और फ्यूचर में तो इस डिवाइस का इस्तेमाल काफी लार्ज स्केल में किया जाएगा पूरे भारत में। तो दोस्तों, इस made in India innovative technology के ऊपर आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।